एक जंगल में एक चिड़िया और एक कौवा रहा करते थे, जिनकी तीन बेटियां थीं। तीन बेटियां होने के कारण कौवा बहुत परेशान करता था एक बेटे के लिए, क्योंकि उसको बेटा चाहिए था।
टुनटुनी, इस बार तुम्हें बेटी पैदा नहीं होनी चाहिए, वरना मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगा।
चिड़िया बहुत परेशान रहा करती थी। अब चिड़िया फिर से गर्भवती थी और उसने एक अंडा दिया जिसमें से एक चूजा निकला। जैसे ही अड़े से चूजा बाहर आता है, चिड़िया रोने लगती है। एकदम से कौवा आ जाता है, बोल
टुनटुनी रो क्यों रही है? लगता है इस बार भी तुझे बेटी ही पैदा हुई है। क्या ये सही है? जल्दी बता मुझे, लड़की हुई है या लड़का?
बोलती है नहीं।
नहीं जी, ये तो खुशी के आंसू हैं, इस बार बेटा पैदा हुआ है।
फिर कौवा बोलता है,
टुनटुनी, मैंने तुम्हें सिर्फ एक बेटे के लिए रखा हुआ था, अब मुझे मेरा बेटा मिल गया है। तुम इस घर को छोड़ के जा सकती हो और अपनी बेटियों को भी ले जाओ। जाओ यहाँ से।
बोलती है
मैं अपनी बेटियों को लेकर कहाँ जाऊंगी? मुझे यही रहने दो, यही लेकिन कौ
यही, लेकिन कौवा साफ साफ मना कर देता है, तुम यहाँ नहीं रह सकती। फिर चिड़िया बोलती है,
ठीक है, मैं अपनी बेटियों को लेकर यहाँ से चली जाती हूँ, कहीं तो मुझे ठिकाना मिलेगा। कोई बात
कोई बात नहीं।
नहीं, और वह अपनी बेटियों को लेकर चली जाती है जंगल की ओर। वह जंगल में जैसे ही पहुंचती है, वहां उसे एक तोते का घर दिखाई देता है। वह दरवाजा खटखटाती है और बोलती है,
तोते तोते, मैं और मेरी बेटियां सुबह से भूखे हैं, क्या तुम हमें थोड़ा दाना दे दोगे?
तोता बोलता है,
क्या मैंने तुम्हारे लिए दान रखा हुआ है? मैं क्यों दूं? चलो चलो जाओ यहाँ से।
चिड़िया बोली है,
हमने आज सुबह से कुछ नहीं खाया है।
तोता बोलाता है,
वहाँ ऊंची पहाड़ी पर ना एक चिल रहती है, वो सबको खाना देती है, वहाँ जाकर खाना मांगो।
चिड़िया बोलती है,
तोता तोता, वहाँ कोई खतरा तो नहीं है?
तोता बोलता है,
मुझे नहीं पता, वहाँ जाकर खुद ही देख लो।
चिड़िया वहां जाती है, वहां उसे एक घर दिखाई देता है। वह अपनी तीनों बेटियों को वहां पर बिठा देता है और बोलती है,
जब तक मैं ना आऊँ तुम दरवाज़ा मत खोलना। जब मैं बोलूँ आ गई तुम्हारी माँ, बच्चों दरवाज़ा खोलो, तब तुम दरवाज़ा खोल देना। और फिर
समझ गई ना बच्चियों तुम?
चिड़िया दाना लेने चली जाती है। वहीं पर एक चील उनकी बातें सुन रही होती है। चील बोलती है,
मेरे भोजन का इंतजाम तो हो गया।
चिड़िया के बाहर जाते ही चील वहां आ जाती है और बोलती है,
दरवाजा खोलो।
बच्चे बोलते हैं, पहले तुम बताओ तुम कौन हो। चल चील बोलती है, बेटा
तुम्हारी माँ आ गई, दरवाजा खोलो।
बच्चे दरवाज़ा खोल देते हैं क्योंकि वह उनकी माँ की आवाज़ में बोलती है और जैसे ही वह दरवाज़ा खोलते हैं चील अंदर आ जाती है और चील अंदर आने के बाद बच्चों पर झपटती है। एकदम से चिड़िया आ जाती है। चिड़िया उसके पंजों से घायल हो जाती है और वह अपने बच्चों से कहती है कि तुम यहाँ
मेरी बेटियों, चली जाओ यहाँ से तुम।
से उड़ जाओ, अब मैं ज़्यादा देर जिंदा नहीं रह पाऊंगी।
बच्चे वहां से उड़ जाते हैं और चिड़िया मर जाती है। बच्चे रोते रोते कहीं दूर चले जाते हैं। चिड़िया की तीनों बेटियां उड़ते उड़ते एक खेत में पहुंच जाती हैं, जहां वह बहुत मेहनत से काम करती हैं और अपना घर बना लेती है। एक दिन अचानक से उन्हें घर के बाहर एक बूढ़ा कौवा रोता हुआ मिलता है। चिड़िया की बेटी उस बूढ़े कौवे से जाकर पूछती है,
आप कौन है, आप रो क्यों रहे हो?
तो वह कौवा उनसे बताता है कि मेरे
से एक गलती हो गई है, मेरी एक बीवी थी, उसने तीन बेटियों को जन्म दिया था और एक बेटे को भी जन्म दिया था। मैंने बेटे को अपने पास रख लिया था और बेटियों के साथ उसे घर से निकाल दिया था। आज वह बेटा बड़ा हो गया है और उसकी शादी हो गई है, तो उसने मुझे घर से निकाल दिया है। मैं उनको ढूंढ रहा हूँ, पता नहीं कहाँ है वो।
तभी चिड़िया बोलती
है, पापा हम वही बच्चियां हैं और हमारी माँ मर चुकी है, आओ तुम परेशान मत हो, तुम हमारे साथ चलो।
ये सुनकर कौवा रोने लगता है और चिड़िया के बच्चों के साथ रहने लगता है। उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वह चिड़िया के बच्चों से माफ़ी मांगता है।
तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें इस चैनल को।